तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल JDComputer में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है, हम जब भी आती न्यू जानकारी के साथ आते हैं तो आज हम फिर हाजिर हुए एक और न्यू जानकारी के साथ, एक और न्यू लेटेस्ट अपडेट के साथ। उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस, ताकि इसी तरीके से हम जो भी नया वीडियो बनाएं वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों, तो बात करेंगे दोस्तों आज हम, आप सभी कैंडिडेट को पता है कि अब नई शिक्षा नीति के अंतर्गत दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी जानकारी अपडेट होके आई है। अंडर ग्रेजुएशन वाले जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं कुछ सब्जेक्ट, तो उनको यहाँ पर बहुत सारे कन्फ्यूजन है। आज हम उन कन्फ्यूजन का यहाँ पर करेंगे निराकरण। निराकरण में दोस्तों आज हम बात करेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर A to Z रिपोर्ट के अंतर्गत इस साल UG फर्स्ट ईयर के नए स्टूडेंट पर ही हो रही है ये शिक्षा नीति लागू। लागू होने में ऐसी मिलेगी डिग्री, बीच में पढ़ाई छोड़ने पर क्या होगा, ऐसे बनेगा रिजल्ट। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताते हैं इससे संबंधित, अब खराब नहीं होगा आपका कोई भी साल। साल के लिए दोस्तों जैसे कि हम बात करेंगे चार साल का, जो चार साल का होगा वो होगा bachelor degree, bachelor degree with research course होंगे। ऐसे कोर्सेज जो आप रिसर्च करना चाहते हैं आगे चल के, तो वो दोस्तों अब आपके एक साथ ही यहाँ पर कंप्लीट हो गए। तीन साल की पढ़ाई छोड़ी तो भी ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट हो जाएगी। ये भी बहुत अच्छी चीज़ आई है कि यदि आप तीन साल की ग्रेजुएशन बीच में छोड़ देते हैं तो आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट मानी जाएगी। दो साल की, दो साल पढ़ाई करने पर भी आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, और यदि एक साल भी आप कोई भी पढ़ाई करते हैं अंडर ग्रेजुएशन में तो आपको सर्टिफिकेट जरूर मिलेगा। चलिए दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले, तो सबसे पहले यहाँ पर बताया गया राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है। सरकार ने स्पष्ट किया है कि मौजूदा शिक्षा सत्र में UG ग्रेजुएशन स्तर पर फर्स्ट ईयर में प्रवेश लेने वाले स्टूडेंटों का ही नई नीति के अनुसार करिकुलम होगा। इससे बाद चरणबद्ध तरीके से सेकेंड या थर्ड ईयर में लागू किया जाएगा। अब तक UG फर्स्ट ईयर में करीब चार लाख चालीस हजार कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं और इन सभी स्टूडेंटों पर यह नई शिक्षा नीति जरूर लागू होगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर प्रदेश में अब तक दस धन दो पैटर्न चालू रहता था, दस धन दो पैटर्न ही फॉलो किया जाता था। अब नई शिक्षा नीति NEP के आ जाने से five plus three plus three plus four के पैटर्न को फॉलो किया जाएगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर 10वीं तक सारे सब्जेक्ट 11वीं में जो आपकी स्ट्रीम तय करनी होगी वो 11वीं में करेंगे। नए सिस्टम में पाँच तीन धन तीन धन चार बताया गया है। इसमें स्कूल के आखिरी चार साल नौवीं से लेकर बारहवीं को एक समान माना जाएगा। स्ट्रीम चुनने की जरूरत नहीं होगी, मल्टी स्ट्रीम पढ़ाई होगी। फिजिक्स वाला चाहे तो यहाँ पर हिस्ट्री भी पढ़ पाएगा और एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी जैसे कि म्यूजिक या गेम उससे भी एक सब्जेक्ट की तरह शामिल किया जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर ऐसी रुचि वाले सब्जेक्ट जो एक्स्ट्रा नहीं माने जाएंगे आपके।
जिसमें दोस्तों यहाँ पर हम आपको कुछ सवालों के जो जवाब हैं या फिर आपको जो जानकारी है वो कुछ सवालों के अंतर्गत हम आपको यहाँ पर क्लियर कराते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे नई नीति में सिलेबस पूरी तरह बदल जाएगा क्या? तो दोस्तों यहाँ पर ऐसा नहीं है, आपका सिलेबस वही रहेगा। जो नए सब्जेक्ट जोड़े गए हैं उसके अनुसार ही पूरा सिलेबस नहीं बदला जाएगा, केवल वर्तमान में बदलाव के अनुसार बदलाव किए गए हैं। स्टूडेंट की आवश्यकता अनुसार सिलेबस में परिवर्तन किया जाएगा। दूसरा दोस्तों यहाँ पर सर्टिफिकेट कोर्सेज कितने साल का होगा, डिप्लोमा कब? मान लीजिए दोस्तों जैसे कि आप बीटेक कर रहे हैं और एक साल बाद मन नहीं लगा, नई नीति के मुताबिक आपका यह एक साल खराब नहीं होगा, इस साल का आपको सर्टिफिकेट जरूर मिल जाएगा। अगर आप कोई दूसरा कोर्स करना चाहते हैं या दूसरा कोर्स कर रहे हैं, मान लीजिए जैसे आप बीकॉम कर रहे हैं तो बीकॉम करते समय दो साल बाद इसे भी छोड़ देते हैं तो इन दो साल का आपको डिप्लोमा मिल जाएगा। डिप्लोमा किस तरीके से मिल जाएगा? ग्रेजुएशन तीन साल में पूरा होगा। अगर आप बीटेक करने का मन हुआ तो पहले मिल चुके एक साल के सर्टिफिकेट के आधार पर बीटेक में सेकेंड ईयर में एडमिशन आप दोबारा ले सकते हैं। दोस्तों ये यदि आप दोबारा से छोड़ते हैं फिर पढ़ते हैं तो जहां से आपने पढ़ाई छोड़ी है वहीं से आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम नेक्स्ट में बात करेंगे तो तीन साल बाद रिसर्च नहीं करते तो ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर दिया गया, हाँ यदि आप नई नीति के तरह दो विकल्प लेते हैं, पहला जो तीन साल का ग्रेजुएशन है, दूसरा जो रिसर्च में जाना चाहते हैं, उनके लिए चार साल यानी बैचलर विथ रिसर्च। खास बात यह रहेगी इसकी कि यदि आप चार साल का बैचलर विथ रिसर्च करते हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन एक साल का ही होगा, चार साल में पीएचडी आपकी कंप्लीट हो जाएगी। एमफिल करने की दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी ज़रूरत नहीं होने वाली है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर एडमिशन लेने के बाद क्या कॉलेज बदला जा सकता है, तो ये चीज़ दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट के लिए तो यहाँ पर भी दिया गया है कि हाँ आप कॉलेज बदल सकते हैं। नीति के अनुसार स्टूडेंटों को क्रेडिट ट्रांसफ़र की सुविधा रहेगी। यह एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में ट्रांसफ़र होने का क्रेडिट भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन पढ़ाई करने का विकल्प रहेगा, तो नई शिक्षा नीति के अनुसार स्टूडेंटों को ऑनलाइन पढ़ाई का विकल्प भी रहेगा। ऑनलाइन सिलेबस से प्राप्त अंकों अथवा ग्रेड को अंक सूची में प्रदर्शित भी किया जाएगा, आपकी जो भी पढ़ाई होगी। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर दिया गया है क्या परीक्षा पैटर्न बदलागा बदलेगा, रिजल्ट तैयार करने का आधार बदलेगा, परीक्षा पैटर्न के संशोधन किया गया है। वार्षिक परीक्षा दो घंटे की होगी। प्रश्नों के प्रारूप में भी बदलाव किए गए हैं। चॉइस के अनुसार बेस्ट क्रेडिट सिस्टम में मूल्यांकन अंकों पर न होकर अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप क्रेडिट आधार पर प्रणाली के अनुसार ही आपका यहाँ पर पैटर्न और आपका रिजल्ट बनेगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर किसी भी विषय, किसी भी सब्जेक्ट के बदला जा सकता है। रोजगार के अवसर कैसे बढ़ेंगे, इसको भी हम बात कर लेते हैं। तो एक स्टूडेंट स्टूडेंट एक से अधिक सब्जेक्ट की पढ़ाई कर सकेगा। साइंस का स्टूडेंट चाहे तो आर्ट्स या वाणिज्य विषय की पढ़ाई भी कर सकेगा। पहले और दूसरे साल में सब्जेक्ट बदलने का विकल्प उपलब्ध कराया जाएगा। प्रथम वर्ष में ही स्टूडेंट को व्यावसायिक पाठ्यक्रम से पढ़ाई की सुविधा अवसर रहेगी। इससे निश्चित ही कौशल संवर्धन योजना और रोजगार के अवसर आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हम नेक्स्ट में भी बात करते हैं। तो नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे तो आधार पाठ्यक्रम के अंतर्गत कौन-कौन से सब्जेक्ट की पढ़ाई होगी। तो आधार पाठ्यक्रम के अंतर्गत या फिर फाउंडेशन के अंतर्गत आपकी जो सब्जेक्ट रहेंगे इसके अंतर्गत योग, पर्यावरण, डिजिटल लिटरेसी, मानवीय मूल्य, नैतिकता तथा महिला सशक्तिकरण जैसे नए प्रासंगिक विषय की भी पढ़ाई आपको सुविधा के अनुसार रहेगी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति की खासियत देख लीजिए। खासियत में दोस्तों यहाँ पर बैचलर विद रिसर्च चार साल का कोर्सेस होगा, चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम पर होगा, फर्स्ट ईयर से ही इंटर्नशिप का आपका प्रावधान रहेगा। जो अभी आप सिलेक्ट करते हैं इंटर्नशिप वही आपको यहाँ पर नेक्स्ट से लागू होगी। मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम के अनुसार ही आपका यहाँ पर लागू रहेगा। स्टूडेंट किसी वजह से बीच में पढ़ाई छोड़ देता है तो बाद में भी उसे जारी रख सकता है। फर्स्ट ईयर यदि आपने छोड़ दिया है फर्स्ट ईयर के बाद तो आप दो साल बाद सेकेंड ईयर से ही एडमिशन ले सकते हैं। तीन साल की ग्रेजुएशन, चार साल की बैचलर बेस्ड रिसर्च के दो अलग-अलग डिग्री शुरू किए गए हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर तीन साल में ही कंप्लीट हो जाएगी आपकी ग्रेजुएशन। रिसर्च में रुचि रखने वाले के लिए एक साल मतलब चार साल का बैचलर रिसर्च का कोर्स भी कर सकेंगे। साथ ही व्यावसायिक पाठ्यक्रम हर साल चार चार क्रेडिट में होंगे। प्रशिक्षण की अवधि आपकी साठ घंटे की होने वाली है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो आपको नेक्स्ट में मिलेगी न्यू जानकारी में मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन होगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कोई ऐसी स्ट्रीम नहीं होगी, मन चाहे सब्जेक्ट चुन सकती हैं आप। कोई फिजिक्स में ग्रेजुएशन कर रहा है और उसकी रुचि म्यूजिक में है तो वह म्यूजिक के साथ भी पढ़ाई कर सकेगा। मेजर और माइनर सब्जेक्ट की व्यवस्था रहेगी। इस साल कितने कोर्सेज शुरू हुए हैं तो इस साल दोस्तों यहाँ पर टोटल 282 डिप्लोमा कोर्सेज हैं। 177 कॉलेज में यहाँ पर स्टार्ट हुए हैं। Job oriented certificate diploma in व्यावसायिक पाठ्यक्रम प्रारंभ किए जा रहे हैं। इस वर्ष एक सौ कॉल एक सौ सतहत्तर कॉलेज में डिप्लोमा दो सौ बयासी सर्टिफिकेट कोर्सेज किए जाएंगे। नीति के अनुसार एक साल में सर्टिफिकेट, दो साल में डिप्लोमा और तीन साल में आप डिग्री हासिल कर सकते हैं। Multi entry multiple exit system और चॉइस बेस्ड ग्रेडिंग सिस्टम पर सी बी सी एस भी यहाँ पर लागू रहेगा। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर ये पूरा नोटिफिकेशन रहा, जिसमें दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको सभी जानकारी कोशिश की है कि यहाँ पर बताइए। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपके मन में कोई डाउट होता है तो दोस्तों आप डाउट के लिए कमेंट जरूर कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद।